अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम GOC के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पिछली क्लास में हमने कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे, इस वाले वीडियो में हम कुछ और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, write the pKa order of the following acids. अब ना इस क्वेश्चन को मैंने यहाँ अच्छे से लिखा हुआ है। आपको क्या बताना है, पीकेए वैल्यू बतानी है। पीकेए वैल्यू का ऑर्डर क्या होगा। अब ना जो जितना ज़्यादा एसिडिक होता है उसकी पीकेए वैल्यू उतनी कम होती है। एसिडिटी का बड़ा ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये GOC का, कि जितना ज़्यादा एसिडिक होगा उतनी कम उसकी पीकेई वैल्यू होंगी। और एसिडिटी जो होती है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के, यानी जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव हमारा एटम होगा उतनी ज़्यादा उसकी एसिडिटी होगी और उतनी कम उसकी पीकेई होंगे। अब हम एसिडिटी कैसे चेक करते हैं, ये हमारा कंपाउंड है, ये है एक्स जो कंपाउंड है, इसमें एसिडिटी मीन्स इसने H पॉजिटिव लॉस किया, यानी ये H पॉजिटिव यहाँ से चले गया, तो यहाँ क्या बनेगा, ये O माइनस जो बचेगा, यानी ये जो हमारा मॉलिक्यूल इतना हमारा बच जाएगा। तो ये जो रिमेनिंग कॉन्जुगेट बेस, इसको बोलते हैं कॉन्जुगेट बेस ऑफ एसिड। ये stronger acids have stable conjugate base, यानी एसिड जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा उसका कॉन्जुगेट बेस उतना ज़्यादा स्टेबल होगा। तो हमें देखना होगा किसका कॉन्जुगेट बेस सबसे ज़्यादा स्टेबल है। जिसका कॉन्जुगेट बेस सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, और सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा तो उसकी पीकेई वैल्यू सबसे कम होगी। तो हमको सिंपल ये चेक करना है कि सबसे ज़्यादा एसिडिक इसमें कौन है। तो अभी ना देखो ये उसके लिए हमें देखेंगे स्टेब स्टेबल बेस किसका बन रहा है। स्टेबल बेस मीन्स अगर ये जो बेस हमारा बन रहा है ये अगर कॉन्जुगेशन में जा रहा है मीन्स ये स्टेबल है। ये जो O माइनस है अगर ये कॉन्जुगेशन में जाता है तो समझो ये एक स्टेबल बेस है। तो अभी देखो ये O माइनस यहाँ गया, ये पाई बॉन्ड फिर यहाँ डिलोकलाइज्ड होगा और इस पे आ जाएगा O माइनस, तो ये कॉन्जुगेशन में जा रहा है। अभी यहाँ से अगर मैं H पॉजिटिव निकालूँ, ये वाला H पॉजिटिव यहाँ से चला गया तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस चार। अब ये जो कॉन्जुगेट बेस है ये इस साइड भी कॉन्जुगेशन में जा सकती है और ये इस साइड भी कॉन्जुगेशन में जा सकती है। तो सबसे ज़्यादा एसिडिक तो यही हो गया क्योंकि इसका जो कॉन्जुगेट बेस है सबसे ज़्यादा स्टेबल। अभी देखो Y सबसे ज़्यादा एसिडिक है इसलिए उसकी पीकेई वैल्यू सबसे कम हो जाएंगी, इसलिए हम Y को सबसे लास्ट में लिख देते हैं। उसके बाद ये जो थर्ड वाला है Z वाला, इसका ना देखो ये जो O माइनस बनेगा, ये एसिडिक H जब चले जाएगा तो ये जो बेस हमारा बन रहा है ये स्टेबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये किस कॉन्जुगेशन में नहीं जा रहा है। अगर कॉन्जुगेशन में जाएगा तब हम क्या कहेंगे ये है, ये हमारा स्टेबल बेस है, और अगर स्टेबल बेस है तो उसका एसिड क्या हो जाएगा, strong acid. Strong acid है स्टेबल कॉन्जुगेट बेस।
तो ये तो हमारा सबसे वीक एसिड हो गया, सबसे वीक एसिड हमारा हो गया, यानी इसकी पी के ए वैल्यू सबसे ज़्यादा होंगी, तो सबसे ज़्यादा जेड की हो जाएंगी, उसके बाद फिर एक्स की, और सबसे कम किसकी थी, वाई की। ये हमारा ऑर्डर होगा। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट वाला, एक्स की पी के ए वैल्यू, सॉरी थर्ड वाला, जेड की पी के ए वैल्यू सबसे ज़्यादा होंगी, देन एक्स की, देन वाई की। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange the given carbon acids in the increasing order of acidity. अब यही क्वेश्चन के एसिडिटी यानी कौन सबसे जल्दी एच पॉजिटिव देगा, तो जिसका कॉन्जुगेट बेस सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा वो सबसे जल्दी एच पॉजिटिव देगा और वही सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा। अब ना यहाँ से अगर मैं एच, ये दो एच है, यहाँ से एक एच निकाल दूँ, एच पॉजिटिव निकाल दूँ, तो ये जो कॉन्जुगेट बेस बन रहा है ये दो साइड कॉन्जुगेशन में जा रहा है, दो साइड, इसलिए ये स्टेबल होगा। ये यहाँ से अगर मैं निकालूँ तो ये देखो यहाँ पे सिर्फ एक ही साइड कॉन्जुगेशन में जा रहा है, इस साइड कोई ग्रुप है ही नहीं कि जिससे ये कॉन्जुगेशन में जा सके। तो ये जो है ए वाला, ये बी से तो कम ही होगा, यानी बी वाला ज़्यादा एसिडिक होगा ए वाले से। बी वाला दो साइड कॉन्जुगेशन में जा रहा है ना इसका कॉन्जुगेट बेस, और ये जो ग्रुप है ये यहाँ से अगर मैं एच निकाल दूँ तो ये जो यहाँ से ये एच निकालने के बाद ये जो माइनस चार्ज इस कार्बन पे आ रहा है, तो इसको ना दोनों साइड NO2 ग्रुप लगा हुआ है, इस साइड भी और इस साइड भी। और ये हमेशा याद रखो, ये जो NO2 होता है ना, ये सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है, यानी NO2 के बाजू वाला जो H होता है ना, कार्बन पे H होता है, वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होता है, क्योंकि ये देखो कॉन्जुगेशन से तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है, उसके साथ साथ ना इस नाइट्रोजन पे प्लस चार्ज है, जिसकी वजह से इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और ये माइनस आई इसका इफेक्ट जो है तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, उससे भी ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है, इसलिए सबसे ज़्यादा एसिडिक तो यही होगा। जब भी साइड वाले कार्बन ग्रुप नाइट्रो ग्रुप हो तो उसके बाजू वाला जो एच होता है ना, ये ये वाला एच, ये सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, याद रखना NO2 के केस में सबसे ज़्यादा एसिडिक। तो जो हमारा डी वाला होगा वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, उसके बाद बी, ए, और ये अब देखो सी वाले में भी दोनों साइड यहाँ पे जो निगेटिव चार्ज है ये दोनों साइड कॉन्जुगेशन में जा रहा है, इस साइड भी और इस साइड भी, तो फिर ये भी स्टेबल होना चाहिए, लेकिन ये सबसे कम स्टेबल होता है। इसका क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी वाला जो है ना वो सबसे ज़्यादा एसिडिक है, डी वाला, उसके बाद बी, उसके बाद ए, और सबसे कम एसिडिक यही होगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि ये देखो ये जो है ना ये कुछ इस तरह से है, ये इस तरह से है, ये जो कार्बन है ना ये ब्रिजिंग कार्बन है, ये जो कार्बन है ना ये ऐसा है, ये जो कार्बन इस पे निगेटिव चार्ज स्टेबल नहीं रहेगा क्योंकि ये जो कार्बन है ना ये ब्रिजिंग कार्बन है, और ब्रिजिंग कार्बन पे ना ना तो कार्बेनियन बन सकता है ना ही कार्बोकेटायन बनते हैं, इसलिए ये सबसे ज़्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है which among the following carbocation is most stable. तो ये जो ना प्रोपेन रिंग होती है, साइक्लोप्रोपेन रिंग, उसके अल्फा पे ना नेक्स्ट कार्बन पे जो कार्बोकेटायन है ना ये बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि ये जो, जो बॉन्ड बनता है ना ओवरलैप से, तो ये जो इसके ऑर्बिटल्स रहते हैं ना ये थोड़े बेंट शेप में रहते हैं, इसके इलेक्ट्रॉन्स रिंग में स्ट्रेन की वजह से ये थोड़े आउटसाइड रहते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डायरेक्ट इसको मिलती है, जिसकी वजह से इस कार्बोकेटायन की इस वाले कार्बन की ना स्टेबिलिटी बहुत आ जाती है। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल तो हमारा यही हुआ क्योंकि तीन साइक्लोप्रोपेन रिंग इसको लगी हुई है। उसके बाद ना सबसे ज़्यादा ही पूछा है हमसे विच वन इज़ मोस्ट, लेकिन सब इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, देखो फर्स्ट वाला सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। उसके बाद ना यहाँ पर देखो ये जो कार्बोकेटायन है ये दो साइड कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व है, यानी इसको ये बेंजीन रिंग से भी ये प्लस चार्ज और फिर यहाँ पर भी एक बेंजीन रिंग बनी हुई है, तो यहाँ से भी इसको स्टेबिलिटी मिल रही है और यहाँ से भी इसको स्टेबिलिटी, दो साइड कॉन्जुगेशन है, इसलिए हमारा उसके बाद आ जाएगा third, first is more more stable than third, then उसके बाद यहाँ पे सिर्फ एक फिनाइल रिंग है सेकेंड, और उसके बाद ये टर्शरी। देखो टर्शरी कार्बोकेटायन ना सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है टर्शरी, सेकेंडरी और प्राइमरी के केस में, लेकिन जब हमारा कार्बोकेटायन कॉन्जुगेशन से स्टेबिलिटी मिल रही है उसको पाई बॉन्ड से स्टेबिलिटी, तो वो टर्शरी से भी ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, इसलिए ये जो बेंजाइलिक कार्बोकेटायन है ये ज़्यादा स्टेबल होगा टर्शरी से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following compounds, arrange the compound in decreasing order of their basicity. सबसे ज़्यादा बेसिक कौन होगा? तो अभी ना देखो इलेक्-, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, बेसिसिटी को इंक्रीज करते हैं, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या करते हैं, बेसिसिटी को डिक्रीज करते हैं। तो अभी यहाँ पे ना इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यहाँ पर है सी एच थ्री, तो ये सबसे ज़्यादा बेसिक हो जाएगा फोर्थ वाला। उसके बाद ना यहाँ पर देखो सेकेंड और थर्ड में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो मैंने आपको बताया नाइट्रो जो होता है ना सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है, बहुत ज़्यादा, इसलिए ये इसकी बेसिसिटी को बहुत ज़्यादा कम कर देगा, इसलिए ये सबसे लीस्ट बेसिक हो जाएगा। सेकेंड वाला हमारा सबसे लीस्ट कम बेसिक हो जाएगा और जो फोर्थ वाला है वो सबसे ज़्यादा बेसिक। ऐसा ही सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सेकेंड में फोर्थ सबसे बेसिक हो जाएगा। उसके बाद ना इस पर कोई भी ग्रुप लगा हुआ नहीं है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग भी नहीं है, विड्रॉइंग भी नहीं है, इसलिए सेकेंड वाला फर्स्ट आ जाएगा हमारा सेकेंड नंबर पे। उसके बाद यहाँ पे दोनों इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इसलिए इसकी बेसिसिटी कम हो जाएंगे। अब ना सी एन और एन ओ टू में कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, एन ओ टू ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इसलिए सबसे कम बेसिक तो यही होगा। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या करते हैं, बेसिसिटी को इंक्रीज करते हैं, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप बेसिसिटी को डिक्रीज करते हैं, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड।